नमस्कार मैं हो यास्मीन बॉलिवुड आक्टर सुशान सिंग राजपूत की मौद के बाद से कंगना रनौत बॉलिवुड माफिया और इंडस्टरी से जुड़े बड़े खुलासे कर रही है कंगना ने कई नामचीन हस्तियों को आड़े हातों लेते वे उन्हें सुशान की मौद का जिम्मेदार ठहराया हाली में एक इंटर्विय के दोरान कंगना रनौत ने सुशान सिंग राजपूत के निधन के बारे में बोलते वे बॉलिवुड की बड़ी हस्तियां और बहारी लोगों के प्रती उनके रवईय के बारे में सच्चाई उजागर की वहियां उन्होंने एक बार फिर आलिया भट के खिलाफ अपनी नाराज के जाहिर की कंगना ने हाली में एक बादशीत में कहा कि उन्हें ये देखकर डर लग गया होगा कि उन्होंने मुझे आईफा लंडन में कैसे अपमानित किया था जबकि बॉलिवुड का नेपोटिजम रैकेट अब जनता के सामने आ चुका है फिर भी इस बात पर कोई रोक नहीं है कि उनके अवार्ड समारो एक दूसरे की पीट थप थपाने के लिए कितना बड़ा घुटाला करते है वही कंगना ने बिना किसी आधार के नॉमिनेशन और चूज करने के अनूचित वैवार के बारे में चर्चा की उन्होंने कहा कि दिपिका कम से कम अवार्ड पाने की भावना नहीं रखती जब उन्हें हापी न्यू यर के लिए अवार्ड मिला तो उन्होंने स्विकारा था कि क्वीन का प्रदर्शन बहतर था लेकिन आलिया को गली बॉय में दस मिनट के रोल के लिए में लीड अवार्ड स्विकार करने में कोई शर्म नहीं थी तो देखा आपने कंगना ने आलिया भट को गली बॉय के लिए मिले बेस्ट आक्टरस के अवार्ड पर ताना मारा है वैसे ये पहली बार नहीं है जब कंगना ने आलिया भट पर निशाना साधा हो हाली में उन्होंने आलिया पर तंच कसते वे कहा था कि वो स्वरा भास करो तापसी पन्नों से भी घटिया आक्टिंग करती है बताते चले कि कंगना से पहले आलिया ने भी अपने पिता के उपर लग रहे आरोप का जवाब देते वे कंगना पर निशाना साधा था और उनके लगाए आरोपों को जूटा बताया था लेकिन शेडनी कंगना ने फिर से आलिया को मूतोड जवाब दे डाला है वेल देखने वाली बात अब यह होगी कि कंगना की इन बातों पर आलिया कैसे रियाक्ट करती है अब बात किसे रियाक्ट करते है